हेलो एव्रिवन, डटा कम्युनिकेशन एंड नेट्वर्किंग में हम देख रहे हैं ट्रान्समिशन मीडिया के बारे में और इससे प्रिवेस वीडियो में हमने देखा था wired या फिर guided media के बारे में तो वहाँ पर हमने तीन different types की media को discuss किया था twisted pair cable, optical fibers and coaxial cables आज की video lecture में हम देखेंगे unguided या फिर wireless media के बारे में तो उसमें जो सबसे पहला है वो है microwave, terrestrial microwave नो एक ही करके इमको discuss करने से पहले एक electromagnetic spectrum जो wireless communication में use होता है उसका diagram में आपको बना के दिखाता हूँ कि कैसे दिखता है वो कौन-कौन सी range के अंदर कौन-कौन सी communication use होती है, तो suppose हम कुछ इस तरह से बना लेते हैं और यहाँ पर communication की range को हम divide कर लेते हैं यह है up to 300 GHz और यह 3 KHz से हम शुरू कर रहे हैं उसके बाद 400 then 900 ठीक है, यहाँ पर हमने क्या कर रहा है? basically यहाँ पर हमने frequency को दिखाया है और आप इस frequency में जोन-जोन से communication लाई करते हैं उसको देखते हैं सबस्वहले जही जो range है यहाँ से लेकर यहाँ तक यहाँ पर आपकी radio और microwave काम करते हैं तो radio and microwave इस particular area में radio and microwave उसके बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक infrared मैं यही पर लिख देता हूं अंदर infrared इसके बाद होती है visible light की range ठीक है तो यह एक electromagnetic spectrum है in this parabolic antennas are mounted on the towers to send a beam to another antenna which is around kilometer away कुछ kilometer दूरी पे एक दूसरे antenna को signal भीजते हैं किसी antenna से तो देखो इसमें बनता कैसे है अगर हम diagram बना के देखें इसका microwave link का तो हम क्या कहरें कि parabolic antenna है जो किसी tower के उपर है तो suppose एक tower हम ऐसे बना लेते हैं और इसके उपर एक parabolic antenna है ठीक है तो this is the tower और यह एक parabolic antenna हो गया अब यह क्या करेगा यह कुछ signals को send करेगा ठीक है ऐसे ही यहाँ पर एक और antenna एक और tower है जिसके उपर एक और antenna लगाओ है तो इस तरह से यह दोनों antennas आपस में communication करते हैं ठीक है तो यह तो इसका diagram हो गया microwave link का अब इसमें आप सीधा सीधा देख सकते हो कि जितना tower की height ज्यादा होगी उतनी ही ज्यादा range होगी तो यह एक important point है इसमें that higher the tower, greater is the range जितना tower ऊचा होगा उतनी ही range एक antenna की ज्यादा होगी ठीक है और यह जो terrestrial microwave है यह LOS transmission के उपर काम करता है और LOS transmission का मतलब होता है line of site so line of site transmission जो होता है यह उसका example है ठीक है अब इसकी कुछ characteristics है these are the characteristics of terrestrial microwave so important है यह भी पढ़ना characteristics सबसे पहली characteristic है इसकी frequency range कितनी होती है तो एक terrestrial microwave की जो frequency range है वो 4 to 6 GHz से लेके 21 to 23 GHz तक होती ठीक है then bandwidth जो यह support करता है वो support करता है up to 10 Mbps short distance जब हम short distance की बात करते हैं इसमें तो short distance के लिए इसको install करना inexpensive है सस्ता होता है बट जो long distance के लिए करते हैं वो relatively expensive होता है क्योंकि long distance के लिए आपको एक बहुत high tower के जुरुत पढ़ती है और उसको build करने में cost बहुत जादा लगती है attunation जो होता है वो effect होता है by frequency, antenna size, atmospheric condition attunation होता है loss of signal so it is affected by environmental condition क्योंकि जब आप wireless के बात करोगे then the effect of signal अब देखो जो signal यहां से यहां transmit हो रहा है उसमें भी कुछ effect होता है EMI effect होता है फिर jamming होती है और एक जो सबसे ज्यादा effect होता है वो होता है eaves dropping अब eaves dropping का क्या मतलब है suppose कर रहे हम कि यहां पे कोई user है और यह एक malicious user है और इसको पता करना है कि क्या signal transmit हो रहा है तो यह जो malicious user है यह क्या करेगा यह अपने यहां पे किसी building के उपर एक antenna लगा लेगा और try करेगा बीच बीच में इन दोनों के signal को catch करने की तो यह कहलाता है basically eaves dropping ठीक है तो यह कुछ effects होते है microwave या फिर terrestrial microwave के now let's see the advantages and disadvantages of terrestrial microwave advantages of microwave link सबसे बड़ा advantage होता है it is cheaper than cheaper than using cables कि जो cables है उसको use करने से cheap होता है कारण क्या है कि जब आपको cables यूज करने है तो आपको आपको बहुत ज्यादा cables को डालना पड़ेगा उसके लिए कुछ equipment चीए आपको digging करने पड़ेगी जमीन के अंदर cables को डालने के लिए देन आपको उसमें repeaters का use करना पड़ेगा ताकि जो आपका signal है वो दूरी तक जा सके तो इन सब को अधिनमाजर रखते हो हम क्या सकते हैं कि जो microwave link है वो cheap होता है देन cable then freedom from land acquisition तो जैसे मैं कहा रहा हूँ कि जब cables है उसको डालने के लिए आपको land को डिक करना पड़ेगा तो पहले purchase भी करना पड़ेगा तो freedom from land acquisition rights कि अब आपको land लेनी ही नहीं है तो land के acquisition को कोई issue नहीं आता इसमें then difficult terrains के अंदर cables को पिछाना बड़ा मुश्किल होता है उपट खाबड एरिया होते है रेतिल एरिया है वहां पर cables को पिछाना बड़ा मुश्किल है so ऐसी जगों पर microwave link बहुत एक easy mode of communication है so ease of communication in difficult terrains then अब बात होती जब oceans की तो oceans के अंदर cable बिछाना एक बहुत ही मुश्किल काम है तो हम कह सकते हैं that it has the ability to communicate over oceans so communication over oceans can be done with the help of microwave link ठीक है so यह तो इसके कुछ advantages थे है अब इसके कुछ disadvantages पी है जैसे कि मैंने दिखाया कि इसमें eaves dropping बहुत easily हो सकती है so it is a insecure communication क्योंकि जो air है उसमें तो कोई भी अपना एक एंटेरा के signal को catch कर सकते तो insecure होता है इसमें कभी-कभी जो out of face signal भी हो जाते है signal जो है वो out of face चले जाते है then it is susceptible to weather effects कि अगर बारिश हो रही है हवा चल रही है बिजली हो रही बिजली कड़क रही है तो उस case में signal आपके थोड़े से distort हो जाते है कुछ noise भी आज सकते है तो susceptible to weather condition then bandwidth allocation is very limited ऐसा नहीं है कि आपको पूरी unlimited bandwidth provide हो जाते है तो bandwidth की जो allocation वो limited होती है so bandwidth is limited then the cost is high in designing so cost of design implementation and maintenance is high so these are the some of the disadvantages of using microwave link now we will see the radio wave so radio wave radio wave uses the frequency between 10 kilohertz to 1 gigahertz for transmission so is range के बीच की जो frequency है उसको radio wave use करता है 10 kilohertz से लेके 1 gigahertz तक की now there are two different kinds of radio wave there are basically three different kinds of radio wave one is short wave short wave और इसे short wave होती है यह use होती है AM radio में उसके बाद होती है इसमें very high frequency जिसको हम बोलते है VHF very high frequency और यह use होती है FM radio और TV के लिए इसके बाद एक होती है UHF जिसको हम बोलते है ultra high frequency और यह भी use होती है TV में ठीक है तो यह different kinds की radio waves है जो use होती है so there are some advantages and disadvantages of using radio wave also बड़ जब radio wave की बात करते है तो उसमें कुछ components भी होते हैं so किसी भी radio wave के setup के दो components हैं किसी भी radio and receiver और जितनी भी आज today जितनी भी radio waves यूज हो रही है वो continuous sine waves यूज होती है so आज की टाइम में जितनी भी radio waves में हो सब continuous sine wave के उपर काम करते हैं so यह कुछ important points होते हैं आपको याद होने चाहिए कई बार objective questions के अंदर काम आ जाते हैं तो हम बात कर रहते हैं दो parts होते हैं radio wave के setup के transmitter और receiver so transmitter तो basic thing है जो signal को encode करके transmit करता है और receiver उस encoded signal को receive करता है decode करता है और दुबारा से watchable या फिर listening format के नदर convert करता है ठीक है so यह दो इसके parts हो गए so इसको हम लिख सकते हैं यह encoding करता है signal की और receiver decoding करता है अब देखते हैं इसके advantages और disadvantages सबसे पहला advantage है यह mobility offer करता है कि आप बहुत easily खहीं पर भी इसको setup कर सकते हूं mobility offer करता है cheap होता है then using cables so cheaper than cables again reason same है जो पहले देखा था then freedom from land acquisition same advantage इसका भी होता है so basically यह advantage किसके है wireless के wired media के उपर then ease of communication over different tenants तो अगर आपको एक के advantage पता है तो आप बाकियों की भी advantage easy नहीं लिख सकते हैं but ऐसा नहीं है कि आप इसमें यह लिख दोगे कि यह ocean scope पर भी काम करता है but most of the advantage is common होगे then disadvantage भी वह होता है insecure होता है कोई भी easily intercept कर सकता है ease dropping easily होता है then susceptible to weather condition so this is radio wave then the third type of wireless communication media is satellite microwave it is a special case of microwave relay system एक special case है microwave relay system का जिसमें synchronous satellites का use होता है to relay the radio signal transmitted from ground station तो देखो कुछ अगर हम इसको इस तरह से देखें अगर हम इसका diagram को imagine करते हैं कि कैसे होगा suppose यह हमारी earth की surface है और यहां पे कुछ antennas लगें ठीक है और यह antennas कुछ signal को भेज रहे हैं receive कर रहे हैं और यहां पे उपर कुछ satellites हैं synchronous satellites हैं तो यह क्या होता है कि यहां पे relay system use होता है कि ठीक है यह वाला signal गया इस satellite तक पहुंचा इस satellite ने इस signal को relay कर दिया आगे दूसरे antenna तक भेज दिया मतलब यह signal हो सकता है यहां पे आ जाए signal यहां पे गया इस satellite तक वहां से इधर आ गया तो basically क्या हुआ signal आपका यहां से यहां पे transmit हो गया ठीक है तो यह इस तरह से signal यहां से यहां transmit हो जाता है अब यह जो हम कह रहें ना antenna यह कहा है कि Earth Station पे कुछ satellite dish होती है जो as a antenna work करती है यह मैंने यहां पे show किया then we have a very important term in satellite communication and that is transponders so most communication satellites have multiple independent reception and transmission device known as transponders यह जो उपर जो satellites दिखाई है न यहां पे भी कुछ device तो होंगी जो receive करेगी signal को transmit करेगी तो वो device जो होती है जो receive करती है और transmit करती है satellite के अंदर वो कहलाती है transponders okay so transponders are what they are the devices they are the devices in satellite to receive and transmit the signal okay okay so this is the basic of satellite microwave अब इसके कुछ advantage और disadvantage सबसे बड़ा advantage तो होता है इसकी wide coverage एक country से दूसी country एक continent से दूसी continent तक signal बहुत easily आप पोचा सकते हो so the area coverage is quite large or very large area coverage is very large then the second is इस कि जो वही बात है कि जो ease of installing so ease of installing केबल बचाने से easy होता है इसको use करना then जो intercontinental traffic है मतलब जैसे UK में कोई match हो रहा है वह आप इंडिया में देख रहे हो satellite communication के मतद से so intercontinental traffic है उसके कारण satellite जो है वो commercially बहुत जादा attractive हो जाती है so commercial point of view इसमें बहुत जादा होता है so it is commercially attractive then they can cover any part of the earth any area of the earth so can cover large area of earth तो यह तो इसके कुछ advantages हो गए then disadvantages में कुछ technological limitations होती है there are certain technological limitations जो large high gain antenna को deploy करने से रोकता है then over crowding of available bandwidth over crowding of available bandwidth जो सबसे बड़ा disadvantage है इसकी cost बहुत ज्यादा होती है सबसे ज्यादा costly होता है then high atmospheric loss above 30 GHz limit carrier frequencies तो 30 GHz के उपच होता है वो atmospheric loss बहुत ज्यादा होता है signal का जिसके कारण जो carrying करने की frequency है वो बहुत ज्यादा limited हो जाती है so high atmospheric loss above 30 GHz so this is about the satellite communication then the last two are infrared and laser यह तो काफी simple है सिर्फ theoretical point of view से ही पढ़ना है इसे तो infrared light is used to send data data को send करने के काम आता है जैसे की example अगर हम कहें इसके कुछ daily हम देखते हैं TV remote infrared के उपर काम करता है उसके बाद automatic doors garage के doors होते हैं या फिर कुछ भी और automatic doors होते हैं वो भी infrared पे काम करते हैं और wireless speakers Bluetooth पे भी करते हैं और infrared पे भी करते हैं तो यह कुछ examples हैं जो infrared को use करते हैं it transmit data through air they can propagate throughout the room room की जो walls हैं उससे propagate हो सकते हैं but walls को penetrate नहीं कर सकता and it is considered to be secure one काफी secure होता है infrared communication उसका लेजर laser के direct LOS को use करता है line of sight को use करता है and it is unidirectional like microwave but has very high speed microwave की तरही unidirectional तो है but इसकी जो speed है वो बहुत जादा होती है but इसका जो disadvantage है that it can be affected by weather conditions weather की वज़े से ये काफी ज्यादा effect होता है so these are the some of the wireless or unguided media thank you for watching the video please subscribe to my youtube channel for more search tutorials thank you